लेकिन सिर्फ तुम्हारी वजह से कोई भी पक्षी मेरे पास घर बनवाने के लिए नहीं आ रहा है, क्योंकि सबके घोंसले तो तुम ही बना रही हो। इसलिए अब तुम्हारा बहुत हो गया और अपना काम बंद कर दो। इसके बदले में मैं तुम्हें एक पक्का घर बनाकर दे दूंगा, बस तुम अपना ये कारोबार बंद कर दो।
देखो राजू कौवे, मैं बहुत ही ज्यादा ईमानदार चिड़िया हूँ, तो तुम ये रिश्वत तो मुझे देना ही मत। और रही बात घोंसले बनाने की, तो ये काम मैं कभी नहीं छोड़ूंगी, हमेशा ही करती रहूंगी। मम्मा मम्मा ये क्या आपने घर में इतनी सारी घास फूस क्यों जमा करके रखी है? मम्मा आप इससे क्या करने वाली हो? देखो गुड़िया बेटी, मैं चाहूँ तो दूसरे पक्षियों के खेतों में काम करके भी पैसे कमा सकती हूँ, लेकिन मुझे ऐसा नहीं करना, मुझे खुद का काम करना है। मैं इसीलिए ये घास लेकर आई हूँ। मैं इससे घोंसले बनाऊंगी और फिर पक्षियों को बेचूंगी, ऐसे मुझे मुनाफा भी अच्छा होगा। हाँ तो मम्मा फिर ठीक है, मैं भी तुम्हारे साथ इसमें पूरी मदद करूंगी और आपके साथ घोंसले बनवाऊंगी। नहीं नहीं गुड़िया बेटी, ये मेरा काम है तो मुझे ही करने दो, तुम बस अपनी पढ़ाई पर ध्यान दो। फिर उसके बाद अगले दिन ranochidiya तोते के यहाँ उसका घोंसला बनाने के लिए आती है, तो वो तोता उससे कहता है,
रानू तुम ये जो घोंसला बनाओगी ये मजबूत तो होगा ना, कहीं ऐसा ना हो कि तुम्हारे जाते ही ये घोंसला टूट जाए।
अरे तोते भैया, आप इस बात की तो बिल्कुल चिंता ही मत करो, मैं आपको ऐसा घोंसला बना कर दूंगी जो सालों साल नहीं टूटेगा।
रानू अगर पक्का ये बात है तो फिर ठीक है, बना दो मेरे लिए घोंसला।
वो रानू तो फिर तोते का घोंसला बनाने लगती है। एक दिन के बाद तोते का घोंसला तो बनकर तैयार हो जाता है। तब तोता तो अपने घोंसले को देखकर बहुत खुश होता है और वहीं दूसरी तरफ कालू कहता है,
गोरी हमारे घर में तो बड़े बड़े चूहे घुस आए हैं, देखो तो क्या हालत की है हमारे घोंसले की, कितना खराब कर दिया है।
हाँ कालू जी, वास्तव में भी ये घोंसला बहुत ज्यादा खराब हो गया है। वैसे कालू जी, सब पक्षी रानू से नए नए घोंसले बनवा रहे हैं, तो आप भी बनवा दो ना मेरे लिए एक नया घोंसला, क्योंकि अगर ठंड बढ़ गई तो रात गुजारना भी बहुत ज्यादा मुश्किल हो जाएगा।
हाँ गोरी तुम ठीक कहती हो, मैं ranochidiya से बनवा लेता हूँ एक घोंसला ठंड आने से पहले पहले।
ये कहकर वो कालू कौवा ranochidiya के घर जाता है। वहाँ रानू उससे कहती है, तुम बिल्कुल भी चिंता मत करो कालू कौवे, मैं कल ही तुम्हारा नया घोंसला तुम्हें बना कर दे दूंगी।
हाँ हाँ रानू, तुम घोंसला मजबूत ही बनाना जो कि साल भर ना टूटे। अगर तुमने कमजोर घोंसला बना दिया तो वो गोरी तो मुझे ही खा जाएगी।
वो कालू तो रानू से ऐसे कहता है। फिर एक दिन उस जंगल में एक राजू नाम का कौवा आता है।
ये जंगल तो वैसे काफी बड़ा है और पक्षी भी यहाँ ज्यादा ही रहते होंगे। अब मैंने सोच लिया है कि मैं पक्षियों को लकड़ी के मजबूत घर बनाकर बेचूंगा।
ये कहकर वो कौवा बाजार से लकड़ियां खरीद कर ले आता है और अपनी दुकान खोल लेता है और फिर आवाज लगाता है,
पक्षियों आओ आओ और मेरे पास अपने लिए ठंड के मौसम के लिए मजबूत लकड़ियों के घर बनवा ले जाओ। आओ आओ पक्षियों जल्दी आओ।
वो कौवा ऐसे पूरे दिन वहाँ बैठा रहता है और आवाज लगाता है, लेकिन कोई भी पक्षी उसके पास घर बनवाने के लिए नहीं आता है। ऐसे ही रात हो जाती है। फिर अगले दिन भी वो अपनी दुकान पर बैठता है, लेकिन उसके पास तब भी कोई नहीं आता। ऐसे ही एक हफ्ता बीत जाता है पर उसकी दुकान पर एक भी पक्षी नहीं आया था। तब वो कहता है,
मुझे अब पता चल गया है कि कोई भी पक्षी मुझसे ये घर खरीदने के लिए क्यों नहीं आ रहा है, क्योंकि उस ranochidiya ने इस पूरे जंगल में अपना नाम बना के रखा है। वो पक्षियों को तिनकों के घोंसले बेचती है, इसीलिए तो कोई मेरे पास घर खरीदने नहीं आ रहा है। लेकिन अब बहुत हो गया, मैं ऐसा होने नहीं दूंगा। वो चिड़िया कुछ ज्यादा ही चालाक बन रही है, मैं उसे सबक सिखाऊंगा।
ये कहकर वो कौवा तो रानू की तरफ जाता है और वहां जाकर उससे कहता है, हाँ बताइए, आपको अपना घोंसला किस पेड़ पर बनवाना है? मैं कल ही बना दूंगी।
ranochidiya, मैं राजू कौवा हूँ और मैंने कुछ ही दिनों पहले इस जंगल में लकड़ियों का पक्का घर बनाने का कारोबार शुरू किया है, लेकिन सिर्फ तुम्हारी वजह से कोई भी पक्षी मेरे पास घर बनवाने के लिए नहीं आ रहा है, क्योंकि सबके घोंसले तो तुम ही बना रही हो। इसलिए अब तुम्हारा बहुत हो गया और अपना काम बंद कर दो। इसके बदले में मैं तुम्हें एक पक्का घर बनाकर दे दूंगा, बस तुम अपना ये कारोबार बंद कर दो।
देखो राजू कौवे, मैं बहुत ही ज्यादा ईमानदार चिड़िया हूँ, तो तुम ये रिश्वत तो मुझे देना ही मत। और रही बात घोंसले बनाने की, तो ये काम मैं कभी नहीं छोड़ूंगी, हमेशा ही करती रहूंगी।
ranochidiya, तुमने मुझे राजू कौवे से पंगा लिया है, अब देखना तो मैं तुम्हारा ये कारोबार कैसे बंद करवाता हूँ।
वो राजू कौवा तो ऐसा कहकर वहां से चला जाता है और अगले दिन वो फिर से अपनी दुकान खोल लेता है और आवाज लगाता है,
पक्षियों आओ आओ, सिर्फ सौ रुपए में लकड़ियों का मजबूत घर बनवा लो और ये घास फूस के घोंसले एक तरफ फेंको जो तुम्हारे किसी काम के नहीं है, लेकिन लकड़ियों का घर तुम्हारे काम आएगा ठंड के मौसम में भी और बरसात के में भी। इसलिए आओ आओ और मुझसे पक्के घर बनवाओ।
राजू कौवे की ये आवाज सुनकर काफी सारे पक्षी उसकी दुकान पर आ जाते हैं। अरे अरे राजू भैया, आप लकड़ियों का इतना पक्का घर इतने कम पैसों में क्यों बना रहे हो? मुझे तो समझ ही नहीं आ रहा। जबकि वो ranochidiya तो अरे घास फूस का घोंसला ही दो सौ रुपए में बना कर दे रही है।
अरे अरे लाडो, तुम आम खाओ ना, गुठलियां क्यों गिनती हो? और वैसे भी अभी मेरा नया नया काम है तो सस्ता घर ही तो दूंगा बनाकर। वैसे पक्षियों, हम भी कितने बेवकूफ हैं, ranochidiya से हमने दो सौ रुपए में घास फूस का घोंसला बनवाया एक अच्छा सा, और ये राजू कौवा सेठ तो सौ रुपए में लकड़ियों का मजबूत घर बनाकर दे रहे हैं।
हाँ तो पक्षियों, इसका तो यही मतलब हुआ कि उस ranochidiya ने हमारे मासूम होने का फायदा उठाया है और हमें इतने महंगे घोंसले बनाकर दिए हैं।
मैं तो कहती हूँ पक्षियों कि हम उस ranochidiya के पास जाकर उसके घोंसले उसे वापस कर देते हैं और जो पैसे मिलेंगे उन पैसों से हम अपने लिए लकड़ियों के मजबूत घर बनवा लेंगे।
ये कहकर वो सब पक्षी रानू के पास आती हैं और उसे उसके घोंसले वापस कर देती हैं और उससे पैसे लेकर वहां से चले जाते हैं।
इन पक्षियों ने मेरे साथ बहुत बुरा किया है और मुझे धोखा दिया है। मैंने इनके घोंसले कितनी मेहनत से बनाए थे और देखो मेरे घोंसले कैसे तोड़ फोड़ कर मुझे दे गए हैं। मम्मा आप चिंता मत करो, पक्षियों ने लालच में आकर ऐसा किया है ना, इन्हें इनके लालच की सजा जरूर मिलेगी। गुड़िया बेटी, मैं ऐसे बैठ तो नहीं सकती ना, इसलिए मैंने सोच लिया है कि मैं पक्षियों को दूसरे जंगल में घोंसले बनाकर बेच कर आया करूंगी।
वहीं दूसरी तरफ जंगल के सब पक्षियों ने उस राजू कौवे को पैसे लाकर दे दिए थे। तब वो अपने मन में कहता है,
मैं इतना भी अच्छा नहीं हूँ कि इन पक्षियों को सौ रुपए में इतना मजबूत लकड़ियों का घर बना कर दूं। अब देखो मैं क्या करता हूँ। हाँ तो पक्षियों, अब तुमने मुझे पैसे तो दे दिए हैं, अब तुम सब अपने अपने घर जाओ, मैं दो दिन बाद तुम सबके घोंसले बनाकर ले आऊंगा।
वो पक्षी फिर वहां से चले जाते हैं और फिर दो दिन बाद वो सब पक्षी उसकी दुकान के पास आ जाते हैं और उस राजू कौवे का इंतजार करती है, लेकिन वो राजू कौवा तो वहां आता ही नहीं है। तब लाडो कहती है,
अरे पक्षियों, ये राजू कौवा सेठ कहाँ चला गया? ये अब तक आया क्यों नहीं? इसने तो बोला था कि दो दिन तक ये आ जाएगा और हमारे घर भी हमें दे देगा।
वो पक्षी ऐसे ही इंतजार करते करते एक हफ्ता गुजार देती है, लेकिन उस राजू कौवे का तो अब तक कोई अता पता नहीं था। ये सब देखकर वो पक्षी तो बहुत ज्यादा परेशान थे।
वो धोखेबाज राजू कौवा सेठ हमारे पैसे लेकर भाग गया और अब हमारे पास तो रहने के लिए घोंसले भी नहीं बचे।
पक्षियों, अगर आज हमने लालच नहीं किया होता और उस कौवे की बातों में नहीं आए होते तो हमारे साथ ये सब नहीं होता। हमारे पास अब पैसे भी नहीं है और रहने के लिए घोंसले भी नहीं है। उन पक्षियों ने तो इस तरह लालच में आकर अपने पैरों पर खुद ही कुल्हाड़ी मार ली थी और अब अपने किए पर पछता रहे थे।
चिड़िया चिड़िया ये लो, हम सब पक्षी भी अंडे ले आए हैं टोकरी भर भर कर। अब तुम हमारे लिए भी अंडे का मजबूत सा घर बना दो ताकि हम भी तुम्हारी तरह बारिश के पानी से बच सकें।
मम्मा मम्मा घर बनाने में मैं भी आपकी मदद करूंगी, क्योंकि मम्मा आप इतने सारे घर बनाओगी तो अकेले नहीं बना पाओगी।
जंगल में कई दिनों से लगातार तेज बारिश हो रही थी। जंगल के सब पक्षी पहले तो पेड़ों के पत्तों से बचे हुए थे, लेकिन अब तो पेड़ों के पत्ते से पानी टपक टपक कर उनके घोंसलों में आ रहा था। तब कबूतर अपनी पत्नी लूसी से कहता है,
लूसी मेरी पत्नी, आप कल से जाग रही हो, ऐसा करो तुम थोड़ी देर सो जाओ।
लेकिन पति जी मैं कैसे सो सकती हूँ, ऐसे बारिश में भला कोई सो सकता है?
लूसी मेरी पत्नी, मैं घोंसले की ऊपर वाली डाल पर बैठकर पानी रोकने की कोशिश करता हूँ, ऐसे घोंसले में पानी नहीं आ पाएगा।
वहीं दूसरी तरफ कौवा और कौवी अपने टपकते हुए घोंसले में बैठे थे। तब गोरी अपने पति कालू से कहती है,
कालू जी अब हम अगली बार बारिश शुरू होने से पहले ही पहले अपना पक्का घर लकड़ियों का बना लेंगे, तो ऐसे हम कम से कम इस बारिश के पानी से तो बच जाएंगे।
गोरी, हम तो हर बार ही ऐसा सोचते हैं, लेकिन एक आध बार हमने अपना पक्का घर लकड़ियों का बना लिया है जो अब बनाएंगे। अरे गोरी देखना, जैसे ये बारिश का मौसम गुजर जाएगा हम सब कुछ भूल जाएंगे कि हमने क्या-क्या बातें की थी।
कालू जी अब तो बारिश में भीग भीग कर मेरे पंखों में दर्द होने लगा है।
अरे लाओ लाओ पत्नी जी, मैं तुम्हारे पंख दबा देता हूँ, फिर तुम्हारे पंखों में दर्द बंद हो जाएगा।
तोता और उसकी पत्नी तोती दोनों अपने घोंसले में सहमे हुए बैठे थे। उनका तो घोंसला भी बहुत कमजोर था। वहीं दूसरी तरफ चिड़िया अपने दोनों बच्चों के साथ घोंसले में बैठी बातें कर रही थी।
बच्चों तुम्हें पता है मेरी माँ का घोंसला तो ऐसे बारिश के मौसम में भी पक्का हुआ करता था और वो कभी भी बारिश में नहीं भीगती थी और उनके घर में कभी बारिश की बूंद तक नहीं आती थी। मम्मा मम्मा पर वो कैसे? बारिश में भला किसी का घोंसला कैसे सुरक्षित रह सकता है?
वो इसलिए मेरे बच्चों, क्योंकि मेरी माँ ने ना अंडों से मजबूत अपना घर बना के रखा था। अंडों के घर में कभी बारिश का पानी नहीं आता है और उस घर में सुरक्षित रहते हैं।
मम्मा मम्मा अंडों का घर, अरे मम्मा फिर वो तो हम भी बना सकते हैं।
हाँ बेटा बना तो सकते हैं, लेकिन बेटा हमारे जंगल में अंडे कहाँ हैं? अगर अंडे होंगे तभी तो हम अंडे का घर बना पाएंगे।
मम्मा मम्मा कौन कहता है आपसे कि हमारे जंगल में अंडे नहीं हैं? मम्मा जब मैं एक बार जंगल में घूमने गई थी पहाड़ों की तरफ तो मैंने वहाँ पर बहुत सारे अंडे के पौधे देखे थे खेत में लगे हुए, और उन पर काफी सारे अंडे भी लगे हुए थे। मम्मा हम भी अंडों का घर बना सकते हैं।
अरे गुड़िया बेटी, अगर हमारे जंगल में अंडे थे तो आपने मुझे पहले क्यों नहीं बताया? अरे अभी तक तो हम कब का अपना अंडे का घर बनाकर उसमें रहने लगते और हम बारिश में भी नहीं भीगते।
मम्मा मम्मा मुझे क्या पता था कि अंडे से घर भी बन जाते हैं। अगर मुझे पता होता तो, तो मैं आपको बता ही देती। और वैसे भी ये बात तो आपने शुरू की थी इसलिए मुझे याद आ गया। अब देर मत करो मम्मा, जल्दी चलो।
फिर उसके बाद वो तीनों अंडे लेने के लिए पहाड़ों की तरफ जाते हैं। बारिश में उनके लिए उड़ना बहुत मुश्किल तो था, लेकिन फिर भी वो तो उड़े जा रहे थे और दोनों बच्चे तो बहुत खुश थे क्योंकि अब जब उनका अंडे का घर बन जाएगा तो कम से कम वो सुकून से सो तो पाएंगे। जब वो तीनों वहां पहुंच जाते हैं तो गुड़िया कहती है,
मम्मा मम्मा देखो ये रहे अंडे के पौधे, देखो मम्मा यहाँ पर कितने सारे अंडे हैं।
हाँ गुड़िया और कुकू, तुम दोनों तो सच ही कह रहे थे, यहाँ पर तो बहुत अंडे हैं, मुझे तो इनके बारे में पता ही नहीं था। चलो अब हम जल्दी से यहाँ से अंडे लेकर चलते हैं और अपना घर बनाना शुरू करते हैं।
फिर उसके बाद रानू एक टोकरी भरकर अंडे लेती है और वो तीनों अपने घोंसले की तरफ आते हैं। वो तीनों अपने घोंसले में आकर बैठ जाती हैं। तब रानू कहती है,
गुड़िया और कुकू, मैं अंडे का घर बनाऊंगी और आप दोनों सीखना और उसे अच्छे से देखना, ऐसे तुम भी घर बनाना सीख जाओगे अंडे का।
मम्मा मम्मा ये अंडे का घर आपने कहाँ से बनाना सीखा? क्या आपने नानी से ही सीखा था?
हाँ गुड़िया बेटी, मैं अपनी माँ से ही सीखा करती थी। तुम्हारी नानी जब घर बनाया करती थी तो मैं बगल में बैठकर सीखती थी और उन्हें देखती थी, तभी तो मैं बनाना जानती हूँ। अब भी बस बना देती हूँ अंडे का घर।
फिर उसके बाद ranochidiya अंडे का घर बनाना शुरू करती है। कुछ ही देर में अंडे का मजबूत सा घर बनकर तैयार हो जाता है। तब रानू कहती है,
गुड़िया और कुकू देखो काम हो गया, हमारा अंडे का घर बनकर तैयार हो गया। अब हम बारिश में नहीं भीगेंगे, चलो अब हम अपने घर के अंदर जाकर बैठते हैं।
फिर उसके बाद रानू और उसके दोनों बच्चे अपने अंडे के घर के अंदर आकर बैठ जाते हैं। वो घर तो सच में बहुत अच्छा था और उसके अंदर बारिश का पानी भी नहीं आ रहा था। तब गुड़िया कहती है,
वाह मम्मा, ये घर तो सच में बहुत अच्छा है और इसके अंदर पानी भी नहीं आ रहा है। मम्मा अब तो हम आराम से सुकून की नींद सो सकेंगे।
हाँ हाँ मेरे बच्चों, अब तुम सो जाओ, वैसे भी तुम बहुत थक गए हो, दो तीन दिन से तुम ठीक से नहीं सो पाए हो इस बारिश की वजह से।
फिर रानू के दोनों बच्चे सो जाते हैं और रानू घर के अंदर ही बैठी थी। वहीं दूसरी तरफ गोरी अपने पति से कहती है,
देखो कालू जी, वो देखो चिड़िया ने कैसा घर बनाया है और बड़ा अजीब सा है, चलो उससे हम भी जाकर पूछते हैं, वो तो बारिश के पानी से बच गई है।
हाँ गोरी, वो किसी अजीब सी चीज का घर बनाए, चलो हम जाकर देखते हैं।
ये कहकर कौवा और कौवी दोनों चिड़िया के घर के बाहर आते हैं और चिड़िया से उसका दरवाजा खुलवाते हैं। तब चिड़िया बाहर आती है तो गोरी उससे कहती है,
वाह चिड़िया, बाहर बारिश हो रही है, हम सब बारिश में भीग रहे हैं और तुमने ये किस चीज का घर बनाया है जो तुम बारिश के पानी से बची हो? अरे गोरी और कालू, इसे अंडे का घर कहते हैं, ये मैंने आज ही तो बनाया है, इसके अंदर बिल्कुल भी बारिश का पानी नहीं आता है। अगर आपको बनवाना है तो आप दोनों जाकर पहाड़ों की तरफ से अंडे ले आओ, मैं आपका घर भी बना दूंगी, फिर आप भी बारिश के पानी से बच जाओगे।
चिड़िया, क्या तुम सच में हमारा घर बना दोगी? तो फिर ठीक है, हम अभी जाते हैं अंडे लेने।
ये कहकर गोरी और कालू उड़ते हुए जाते हैं। रास्ते में से वो तोता और कबूतर को भी साथ ले लेते हैं। फिर वो सभी तेजी से उड़ते हुए पहाड़ों की तरफ जाते हैं और जल्दी वो दोनों उस अंडे के खेत में पहुंच जाते हैं। वहां पहुंचकर तोता कहता है,
मगर गोरी और कालू, हम इन अंडों से करेंगे क्या? ये तो हमारे किसी काम के नहीं है।
तोते और कबूतर तुम दोनों बस देखते जाओ और यहाँ से अंडे लेकर चलो, फिर देखना चिड़िया हमें इन अंडों से क्या बनाकर देती है जिससे हम बारिश से बच सकते हैं।
फिर सब वो अपने अपने अंडे लेकर चिड़िया के पास पहुंच जाते हैं। तब चिड़िया उनसे कहती है,
अरे पक्षियों, इतने सारे अंडे के घर मैं अकेले कैसे बनाऊंगी? आप सब अंडे के घर बनवा रहे हो।
चिड़िया बहन, जैसे तुम बारिश के पानी से बची हो वैसे ही अपने इन दोस्तों को भी बचा लो। तुम मेरा घर तो बनाने के लिए खुद कह रही थी, लेकिन इन दो के भी बना देना, ये बेचारे भी बारिश के पानी में भीगने से बच जाएंगे।
मम्मा मम्मा आप चिंता क्यों करती हो, मैं हूँ ना, मैंने अंडे का घर बनाना सीख लिया है, मैं आपकी मदद करूंगी, ऐसे हमारे घर जल्दी बन जाएंगे।
फिर उसके बाद चिड़िया और उसकी बेटी गुड़िया दोनों मिलकर कुछ ही देर में उन पक्षियों के भी अंडों के घर बनाकर तैयार कर देती हैं। अपने अपने अंडों के घर देखकर वो पक्षी बहुत खुश होते हैं। फिर वो सब भी बारिश के पानी से बच जाते हैं और खुशी-खुशी अपने अंडों के घरों में रहने लगते हैं।
दोस्तों ये थी आज की कहानी। और हाँ दोस्तों, इस कहानी से ये सीख मिलती है कि हमें कभी भी लालच नहीं करना चाहिए। और हाँ दोस्तों, आज का सवाल ये है कि पक्षियों के पैसे लेकर कौन भाग गया था? अगर आपको पता है तो कमेंट बॉक्स में लिखकर ज़रूर बताएं। और अगर आप हमारे चैनल पर नए हो तो चैनल को कर दो सब्सक्राइब और हमारी वीडियो को कर दो लाइक। और हाँ दोस्तों, घंटी बजाना ना भूलना ताकि नई वीडियो आपके फ़ोन की स्क्रीन पर हो। मिलती हूँ मैं आपको अगली वीडियो में, तब तक के लिए धन्यवाद।